जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे, सेफ होंगे व सुरक्षित होंगे। तो जैसा कि आप सभी ने इस वाली थंबनेल में देख लिया होगा कि आज मैं पर्सनली खुद आप सभी को लिख के बताने वाला हूं कि आप बोर्ड कॉपी किस प्रकार से लिखेंगे ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा नंबर स्कोर हो जाए। अक्सर लोग आप क्लास टेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं, आप लोगों को बोर्ड कॉपी लिखने का सही तरीका क्या है यही नहीं मालूम है। इसीलिए मैंने एक वीडियो इसके लिए बनाई थी जिसमें मैंने बोर्ड पे आप लोगों को बोर्ड कॉपी कैसे लिखी जाती है मैंने बताया था बोर्ड पे लिख के, लेकिन वो तरीका मेरा गलत था। काफी लोगों ने कहा कि कॉपी पे से लिख, सर लिख के बताइए कि कॉपी पे बोर्ड कॉपी कैसे लिखी जाएगी। जब वहां हमारे सामने कॉपियां होंगी हम किस प्रकार से वहां के कौन सा क्वेश्चन नंबर डालेंगे, कैसा क्या करेंगे, सारी चीजें आप मुझे कॉपी बताइए। तो इसीलिए आज मेरा, मैंने थोड़ा सा अरेंजमेंट किया है और अरेंजमेंट करके अब मैं एक पेपर जो मैंने पर्सनल खुद दिया था, जो मेरा पेपर आया था हाई स्कूल या इंटर में, साइंस का पेपर मैंने लिया है और मैं आप लोगों को पर्सनल लेवल पर ये चीजें बताऊंगा आज कि आप लोग कैसे क्या स्टार्ट करें, क्या गलतियां कर देते हैं जिससे आपकी मार्किंग में दिक्कत आती है और आप कम नंबर पाते हैं। इसके कारण क्या है, आप कहां से आपसे मिस्टेक होता है, कैसे आप क्या गलतियां कर देते हैं वहां पे बोर्ड में ताकि आपको नंबर कम मिल जाता है। कुछ तो मिस्टेक करते हैं ना। बोर्ड कॉपी लिखने का सही तरीका क्या है लोगों को मालूम नहीं होता है। इसीलिए मैंने आज वो वीडियो बनाने का निश्चय किया। आप ये दस बीस दस पंद्रह मिनट की वीडियो, इसको आप लोग मतलब आपके लाइफ को कन्वर्जन कन्वर्ट कर देगी ऐसी वीडियो ये। तो इसीलिए चलिए अब मैं पेपर स्क्रीन पर आपको लेके चलता हूं और वहां से बोर्ड कॉपी कैसे लिखी जाए मैं डायरेक्ट खुद लिख के आप लोगों को बताता हूं। तो चलिए बोर्ड स्क्रीन पर।
तो जैसा कि साथियों हम देख सकते हैं कि हम सभी आ चुके हैं अपने पेपर स्क्रीन पर, जहां पे मैंने एक विज्ञान का प्रश्न पत्र आप लोगों के सामने ये देख लीजिए, आप लोगों ने मैंने ले लिया है। और मैं अब इसका कैसे इसकी कॉपी लिखी जाए मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट हैं वो परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाता है। यह प्रश्न पत्र तीन खंडों में क, ख, ग में विभाजित है। प्रत्येक खंड का पहला प्रश्न बहुविकल्पीय है जिसमें चार विकल्प दिए गए हैं। सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में आप लोगों को लिखना है। आगे अगर पेज पलटते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रत्येक खंड के सभी प्रश्न एक साथ करना अनिवार्य है। इसका मतलब कि अगर आप खंड खंड का करना स्टार्ट करें तो जब तक खंड का के प्रत्येक प्रश्न आप ना कर दें तब तक खंड खा करना स्टार्ट ना करें। प्रत्येक खंड नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए ताकि आराम से जो है एग्जामिनर अच्छे से उसको सब देख ले। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, सभी प्रश्न करना आप लोगों को अनिवार्य रहता है। प्रश्नों के निर्धारित अंक उनके सम्मुख जो है यहाँ पे दिए गए हैं। आवश्यकता अनुसार अपने उत्तरों की पुष्टि के लिए स्वच्छ एवं नामांकित चित्रों तथा रासायनिक समीकरणों द्वारा मतलब कीजिए उसकी। तो यहाँ पे आपका खंड का देखिए स्टार्ट हो रहा है। तो कॉपी में आपको सबसे पहले लिखना है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा मेरी बात को। सपोज कीजिए, मान लीजिए आपको पहले खंड का या खा गा में सबसे लास्ट वाला अगर आप पहले करते हैं तो ज़्यादा सही रहता है, लेकिन यहाँ साइंस का पेपर है इसलिए आप खंड का से ही स्टार्ट कीजिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो आप लोग सबसे पहले यहाँ बड़े बड़े अक्षरों में स्केच से लिखेंगे खंड खंड का, इस प्रकार से। खंड का के नीचे आप एक अच्छी सी लाइन इस प्रकार से खींच देंगे। खंड का के स्टार्टिंग में इस प्रकार से आपने खंड का लिख दिया, खंड का को आपने स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पे पहला प्रश्न आपका लिखा है, देखिए कि पहला प्रश्न किसका दृष्टि क्षेत्र सबसे अधिक होता है, तो आपको इसको लिखना है। सबसे पहले यहाँ पे डालना है आपको प्रश्न उत्तर, प्रश्न उत्तर नंबर एक, प्रश्नोत्तर नंबर ये आपका एक है और एक का ये का वाला हिस्सा है, तो प्रश्नोत्तर नंबर एक का का इस प्रकार से आप डाल के फिर आप इसका उत्तर जो भी इसका उत्तर हो उसको ब्लू पेन से अच्छे से लिख दें कि इसका उत्तर आपका क्या है। मान लीजिए आपका क्वेश्चन था कि किसका दृष्टि क्षेत्र सबसे अधिक होता है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा उत्तल दर्पण का दृष्टि क्षेत्र होता है, तो आप लोग लिखेंगे second number, second number, second number उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण इस प्रकार से लिख के आप इसको टिक का निशान लगा देंगे। फिर अब अगला क्वेश्चन आपका क्या है, खा नंबर, क्रांतिक कोण का मान अधिकतम होता है, तो आप यहाँ पे डालेंगे, चूंकि प्रश्नोत्तर नंबर एक का ये खा है तो आप यहाँ पे इस प्रकार से डालेंगे प्रश्नोत्तर नंबर, प्रश्नोत्तर नंबर एक का खा वाला ये है, तो इस प्रकार से आप डालेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पे नीचे लिखेंगे दो नंबर, इसका कौन सा है सही, क्रांतिक कोण का मान सबसे अधिक होता है, तो लाल रंग के लिए, दूसरा इसका भी सही है, लाल रंग के लिए, लाल रंग के लिए, इसका आप टिक लगा देंगे। फिर आप दो दो क्वेश्चन कर चुके, पेज को पलट देंगे इस प्रकार से, आगे चलिएगा धीरे धीरे करते हुए इसी प्रकार से आप सभी क्वेश्चनों को यहाँ पे करते चलेंगे। अब आपका गा वाला है, प्रतिरोध का मात्रक होता है, तो यहाँ पे आप डालेंगे प्रश्नोत्तर, प्रश्नोत्तर नंबर एक का गा, गा डालने के बाद आप यहाँ पे लिखेंगे प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, तीसरा नंबर यहाँ पे सही विकल्प आपका, थर्ड नंबर ओम, ओम आप इस प्रकार से लिख देंगे यहाँ पे सही का टिक। इसी प्रकार से देखिए आप इस प्रकार से क्वेश्चन करते चलेंगे तब एग्जामिनर जब चेक करेगा तो समझ जाएगा का लिखा, खा लिखा, गा लिखा, आपको एक एक नंबर फटाफट इस प्रकार से वो देता चला जाएगा धुआंधार, आपको नंबर भी यहाँ पे मिलता चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आपका आप, आपकी कॉपी भी देखने में अच्छी लगेगी। चलिए मान लीजिए प्रश्नोत्तर नंबर दो अब आपको करना है, तो आपको प्रश्नोत्तर नंबर दो हमेशा नए पेज से स्टार्टिंग करनी है। यहाँ पे मैं यहीं से कर रहा हूँ लेकिन नए पेज से आपको करना है। जब एक प्रश्न पूरा, जब मान लीजिए आपने यहाँ घा तक कर दिया, यहाँ इस पेज में देखिए, यहाँ मान लीजिए आपने यहाँ घा तक क्वेश्चन को कर दिया, घा चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है, इसको आपने जब पेपर कर दिया तो उसके बाद जब आप यहाँ से करना स्टार्ट करें तो यहाँ पे आप एक लाइन इस प्रकार से ड्रॉ कर दें, ऐसी एक लाइन ड्रॉ कर दें। लाइन ड्रॉ करने के बाद आप यहाँ पे डालें प्रश्न उत्तर, प्रश्नोत्तर नंबर दो का का। इस प्रकार से अब का आप लिखना स्टार्ट कर दें। वायु के सापेक्ष जो आपका एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको आप धीरे धीरे सॉल्व करिए, फिर इसको सॉल्व करिए, फिर इसको सॉल्व कीजिए। मतलब आपको एक सीधे में क्वेश्चन करते चलना है, कोई भी एक क्वेश्चन इसमें से पर्टिकुलर छोड़ना नहीं है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पे अथवा जहाँ पे दिया है, मतलब आप चाहे एक का वाला क्वेश्चन कीजिए, क्वेश्चन नंबर तीन में का में और यहाँ अथवा दिया हो, तो चाहे आप इस क्वेश्चन को कीजिए, चाहे आप इस क्वेश्चन को कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर खा वाले में चाहे आप इसको कीजिए, चाहे अथवा लगा के इसको दिया गया है इसको कीजिए। फिर क्वेश्चन नंबर चार में चाहे आप क्वेश्चन नंबर चार को इसको कीजिए, चाहे इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। इसी प्रकार से आप आगे चलिए। अब यहाँ से आपका आ गया खा वाला सेक्शन। तो जब आप खा स्टार्ट कीजिए तो एक पेज नया पलट लीजिए, इसको नए पेज से इसमें स्टार्टिंग कीजिए और नए पेज से मैं यहीं पे कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग नए पेज से स्टार्टिंग करेंगे और इसी प्रकार से बड़े बड़े अक्षरों में स्केच से डालेंगे खंड खा, इस प्रकार से खंड खा डालने के बाद और यहाँ अंडरलाइन कर देंगे इस बात को। फिर आप डालेंगे प्रश्नोत्तर नंबर, प्रश्नोत्तर नंबर पाँच का का, इस प्रकार से आप क्वेश्चन का आंसर, मतलब कुल मिला के इसी प्रकार से आप कॉपी को लिखते हुए चलेंगे, कोई दिक्कत यहाँ पे तब आपको नहीं आएगी। एग्जाम्पल को आपको नए लाइन से लिखना है, इसी प्रकार से आप वहाँ अपनी कॉपी में को लिखेंगे ताकि एग्जामिनर अच्छे से जो है आपको नंबर दे पाए, वहाँ पे उसको कोई दिक्कत ना आए। तो मैं आशा करता हूँ कि अब आपको ये कॉपी लिखना समझ में आया होगा। तो अब चलते हैं अपनी बोर्ड स्क्रीन की तरफ।
तो मैं आशा करता हूँ आपको एक कॉपी लिखने का मेथड समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि अगर आप मेरे बताए हुए इस मार्ग पर, इस रास्ते पर कॉपी लिखेंगे, इस तरीके से कॉपी लिखेंगे तो डेफिनेट है आपको कुछ ना भी आता होगा, कुछ ना भी आता होगा तो भी आप कम से कम पास होके आएंगे, क्योंकि एग्जामिनर के दिमाग में आपकी कॉपी बैठ जाएगी कि हाँ इस बच्चे ने इतने ढंग से सारी चीजें क्लासीफाई की हैं कि पूछो ही मत। तो आपको नंबर डेफिनेटली वहां पे मिलने वाला है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।